नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING. दोस्तों आज तारीख है सत्रह मार्च दो हज़ार बीस और यहां पर NIFTY इंडेक्स और BANKNIFTY इंडेक्स की एनालिसिस को देखेंगे। हालांकि एनालिसिस करने का दोस्तों कोई फ़ायदा है नहीं, बस ये देख सकते हैं कि और ये कहां तक सस्टेन करने की संभावना है या कहां तक ये जा सकता है। आपके सामने जो चार्ट खुला हुआ है वो डाउ जोन्स का चार्ट है, अमेरिका का जो सबसे बड़ा इंडेक्स है डाउ जोन्स, उसका चार्ट खुला हुआ है। और डाउ जोन्स आप देख रहे हैं एक सौ छप्पन पॉइंट निगेटिव चल रहा है, यानी लगभग लगभग एक परसेंट की तरफ निगेटिव होने के आसार है। हालांकि हो चुका है एक एक परसेंट से ज़्यादा। आज देखेंगे तो लो जो लगाया है इसने उन्नीस हज़ार नौ सौ का लो लगाया है और कल की अगर क्लोजिंग की बात करें तो बीस हज़ार चार सौ पैंतीस, यानी कल से थाउजेंड पॉइंट नीचे इसने दिखाया और उसके बाद अब वो कवर किया है थोड़ा सा और कवर करके ऊपर सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। तो जितने भी राहत पैकेजेस की बात आप कर रहे हैं या हम लोग सुन रहे हैं देख रहे हैं टीवी पे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है इसको, है ना, उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा है। इसको फर्क किस चीज़ से पड़ेगा दोस्तों? इसको फर्क पड़ेगा सिर्फ एक चीज़ से, और वो है सिर्फ कोरोना का वैक्सीन। वो खबर जिस दिन आ गई इसके चेंज हो जाएगा, इसका गेम बदल जाएगा। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। अब आप देखिए यहाँ पे जो पिछली बार मैंने एनालिसिस किया था कि ये क्या ये बॉटम आउट है या ट्रैप है, तो बिल्कुल अभी उसी हिसाब से चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक उसी कंडीशन में लेके ये चल रहा है क्योंकि इसने हाई को ब्रेक किया ही नहीं। अब देखिए क्या दिक्कत है यहाँ पे कि हमारा जो इस डाउ जोन्स को पहले देखते हैं, फिर NIFTY को देखेंगे, फिर BANKNIFTY को देखेंगे। तो वीडियो पूरा देखिएगा और अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक देना तो दोस्तों बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपके फीडबैक से ही मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। और लाइक का बटन दबना चाहिए दोस्तों, लाइक जितना आप दाब सकें, हालांकि एक व्यक्ति एक बार ही दाब सकता है, दो बार दाबेगा तो वो फिर फिर हट जाता है, तो एक बार कम से कम एक बार तो प्रेस कर ही सकते हैं। अगर आप देखते हैं वीडियो को तो प्रेस करने में क्या जाता है। डिसलाइक भी बटन है, आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, कोई प्रेशर नहीं है, लेकिन जो आपको ओरिजिनल लगता है कि करना चाहिए डिसलाइक या डिसलाइक, वो आप करें तो ज़्यादा बेहतर है ना। जब आप देख रहे हैं तो उसको करने में क्या जाता है, लाइक करेंगे तो ही ज़्यादा मुझे बेहतर लगेगा इसको बनाने में आगे। अब देखिए यहाँ क्या है कि ये जो डाउ का जो ग्रीन वाली कैंडल अगर देखें, इसका लो है बीस हज़ार तीन सौ छिहत्तर का लो है और कल का जो लो है उस लो के नीचे गया हुआ है बीस हज़ार एक सौ बासठ। तो बीस हज़ार तीन सौ छिहत्तर और बीस हज़ार एक सौ बासठ, दो सौ पॉइंट का डिफरेंस है। अब आज का जो अभी जो लो है करेंट मार्केट जो रात के आठ बज के नौ मिनट हो रहे हैं, तो अभी का जो लो लगा है वो उन्नीस हज़ार नौ सौ का है। यानी इसमें अगर बीस हज़ार एक सौ बासठ से बात करें तो मैं यहाँ पे माइनस करता हूँ बीस हज़ार एक सौ बासठ, है ना, इस लो को मैं माइनस करता हूँ बीस हज़ार एक सौ बासठ माइनस, और आज का जो लो लगाया है उन्नीस हज़ार नौ, अभी तक का जो लो है वो देख लेते हैं, तो दो सौ साठ पॉइंट, दो सौ साठ पॉइंट नीचे गया कल के लो से, याद रखिएगा कल के लो से दो सौ साठ पॉइंट गया है नीचे। और इस इस कैंडल का जो लो देखिए बीस बीस हज़ार तीन सौ छिहत्तर और उसके बाद इस कैंडल का लो देखिए तो बीस हज़ार एक सौ बासठ।
अब देखिए कितना, दो सौ, यानी लगभग लगभग डेली जो है ये अपने हर प्रीवियस लो को दो सौ पॉइंट नीचे ले आता है, हर प्रीवियस डे का लो से दो सौ पॉइंट नीचे लो, नया लो बना देता है। तो ये हुआ इसका कुछ सिनेरियो। डाउ में पॉजिटिव की अगर बात करूं तो मैं इक्कीस हज़ार के ऊपर पॉजिटिव देखूंगा डाउ को, कि डाउ अगर इक्कीस हज़ार के ऊपर चला जाता है ना तब मैं मान के चलूंगा कि ये पॉजिटिव हो रहा है, नहीं तो मैं मान के अभी फिलहाल तो नहीं चल सकता। और वो भी हम अगर फाइनली अगर इसको मैं पॉजिटिव मानूंगा तो तेईस हज़ार तीन सौ के ऊपर मानूंगा, उसके पहले तो बिल्कुल नहीं मानूंगा। और इसके रीज़न अगर आपको नहीं पता है तो आप उस वीडियो को देखिए कि क्या ये बॉटम आउट है या ट्रैप करके जो मैंने एक वीडियो बनाया था, आप उस वीडियो को देखिए तो फिर मुझे आपको पता चल जाएगा कि मैं तेईस हज़ार तीन सौ की क्यों बात कर रहा हूँ, कि उसके ऊपर मेरा पॉजिटिव व्यू बनेगा। अब देखिए, और रिसेंटली अगर बनाना है पॉजिटिव व्यू तो इक्कीस हज़ार के ऊपर डाउ में, ठीक है। अब देखिए NIFTY की बात करते हैं हम लोग, अपना इंडेक्स की बात कर लें। हमारा इंडेक्स डाउ से प्रभावित होता है, इंपैक्ट होता है, इस बात को ध्यान में रखिए। अब ये देखिए NIFTY का है, उस दिन का एनालिसिस किया हुआ आपके सामने का है, सब चीज़ किया हुआ, वीडियो बनाया हुआ है। अब आज इसने जो लो क्लोजिंग किया है नौ आठ हज़ार नौ सौ सड़सठ, यानी कल की क्लोजिंग से देखें, कल की क्लोजिंग से देखें तीन से साढ़े तीन परसेंट वो चला गया, तीन सौ पॉइंट ये नीचे आके बंद हो गया। तो तीन साढ़े तीन सौ पॉइंट नीचे आके दोस्तों ये बंद हुआ NIFTY, जैसा कि आपने देखा यहाँ पे। और अब देखिए अगर बात करें कल के लेके, तो आज पहले सबसे पहले आपको ये समझना है कि डाउ जोन्स तो निगेटिव है, वो आपको दिख ही रहा है, डेली निगेटिव चल रहा है। लेकिन NIFTY का लो पॉइंट देखिए और क्लोजिंग पॉइंट में मैच कराइए। NIFTY का लो पॉइंट और क्लोजिंग पॉइंट में अंतर निकालिए कि नो लो जो इसने लगाया है आठ हज़ार नौ सौ पंद्रह का लो लगाया है और क्लोजिंग जो किया है आठ हज़ार नौ सौ सड़सठ का क्लोज किया है। तो अगर मैं क्लोजिंग में माइनस कर दूं आठ हज़ार नौ सौ सड़सठ माइनस आठ हज़ार नौ सौ पंद्रह, तो आप देखेंगे पचास पॉइंट, सिर्फ पचास पॉइंट कवर कर रहा है, लूज कर रहा है तीन साढ़े तीन सौ पॉइंट, कवर कर रहा है पचास पॉइंट। ये तो गड़बड़ वाली बात है, इतना बड़ा इंडेक्स है, सही चीज ये तो सही बात हुई नहीं। तो इसका मतलब है कल भी कल भी NIFTY में मैं नीचे साइड के लेवल देख पा रहा हूँ। अगर कल आठ हज़ार नौ सौ के नीचे, याद रखिए कल अगर आठ हज़ार नौ सौ के नीचे NIFTY निकलता है, आठ हज़ार नौ सौ के नीचे यानी आज के अपने लो के नीचे, क्योंकि लो इक्वल टू क्लोज है। आपने अगर मेरा NIFTY एनालिसिस वाली वीडियो ध्यान से देखा है पूरा तो आपको पता है कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। और दोस्तों लाइक का बटन दब जाए ज़्यादा बेस्ट रहेगा, साथ में अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक भी देंगे तो ज़्यादा मोटिवेट होऊंगा मैं। तो लाइक के बटन के साथ साथ अपना फीडबैक भी जरूर देंगे, क्योंकि जब आप ओपन करते हैं वीडियो देखने के लिए तो एक लाइक का बटन तो दाब सकते हैं, बिल्कुल प्रेस कर सकते हैं। कल अगर NIFTY आठ हज़ार नौ सौ के नीचे निकलता है तो मेरे ख्याल से ये जो गैप बनाया हुआ था प्रीवियस दो दिन पहले वाला जो रैली आपने देखा था, उस गैप को ये वापस फिल करने की कोशिश कर सकता है, यानी कि तीन सौ पॉइंट की रैली आपको वापस से कल देखने को मिल सकती है, जो कि डेली ढाई सौ तीन सौ ढाई सौ तीन सौ का आप देख रहे हैं गैप बनाता हुआ चला जा रहा है, तो उसी को कंटिन्यू करने की कोशिश करेगा अगर ये आठ हज़ार नौ सौ के नीचे कल NIFTY निकलता है तो।
आपको यहाँ पे स्ट्रेटेजी क्या बनाना है, आपको यहाँ पे कंडीशन क्या लेना है। देखिए आप अगर ग्रीड ग्रीडी व्यक्ति नहीं है, इमोशन कंट्रोल करना आता है, लॉस बुक करना आता है, तो एक चीज़ देखिए तभी ट्रेड करिए, अदरवाइज इतने हाई वोलेटाइल मार्केट से थोड़ा Trading टाइप के जो मेंटलिटी होती है उसको दूर रखिए। लेकिन ये बात भी सत्य है दोस्तों, सही है कि जो पैसा बन रहा है मार्केट में वो शॉर्ट करके ही अभी सबसे ज़्यादा बड़ा पैसा बन रहा है। क्योंकि आपको पता है मैंने कहा था, अगर आपने वीडियो देखा है कि मैंने ग्यारह हज़ार के नीचे मैं निकल जाऊंगा, तो ग्यारह हज़ार के नीचे जो बाय साइड का मेरा मोटिव था वो तो खत्म हो गया। तो ग्यारह हज़ार के बाद से मैं शॉर्ट में ही बैठा हुआ हूँ और तब से बड़े पैसे तो तभी से बन रहे हैं। तो ये एक चीज़ है कि बड़ा पैसा शॉर्ट में ही बनता है। लेकिन आपको याद रखना है कि अगर आपको दोनों तरह की मेंटेलिटी होनी होगी, अगर आप ट्रेडर हैं, अगर आप ट्रेडर हैं तो मेंटेलिटी दोनों टाइप की होगी, बाय साइड का भी होगा, सेल साइड का होगा, यानी आपको मंदी करना भी आता है और तेजी करने में भी आता है। अगर आप दोनों साइड का प्ले करना जानते हैं तो आप पैसा किसी भी मार्केट के कंडीशन में आप पैसा बना पाते हैं। अगर आप सिर्फ वन साइड अगर आप देखते हैं तो इससे अच्छा है कि जब आपके फेवर में मार्केट ना, मान लेते हो आप बुलिश माइंडसेट के व्यक्ति हैं, तो जब मार्केट डाउन है तो आप मार्केट से आउट होकर बैठिए, और अगर बियरिश माइंडसेट के व्यक्ति हैं तो जब मार्केट बुलिश होता है तो आप बाहर होकर बैठिए। जब आपके हिसाब का मार्केट हो तभी आप ट्रेड करिए। अब देखिए कल अगर ये आठ हज़ार नौ सौ के नीचे निकलता है तो तीन सौ पॉइंट की रैली आपको आराम से दिखाएगा और ये उस लेवल को यानी आठ हज़ार छह सौ के आसपास के आने की कोशिश करेगा NIFTY, जहां तक मुझे लग रहा है। मैं अगर इंट्राडे में पॉजिटिव होने की बात करूंगा तो मैं इंट्राडे में पॉजिटिव तब तक नहीं हो सकता जब तक कि ये इक्यानवे सौ के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट ना कर दे। अगर ये इक्यानवे सौ के ऊपर ट्रेड करता है तभी मैं, या क्लोज करता है तभी मैं थोड़ा पॉजिटिव होने की कोशिश करूंगा तब, और उस वक्त टारगेट हमारा बिरानवे सौ तिरानवे सौ तक का हो सकता है। लेकिन अगेन आपको याद रखिए कि आपको सेल ऑन हाई वाला स्ट्रेटेजी अपनाना होगा। Sell on high, sell on high मतलब ऊपर जैसे जंप करे आपको सेल की पोजीशन अपनाना है। मैं इसको एक इसको पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर लेके समझाने की कोशिश करता हूँ। सेल ऑन हाई पर आपको पोजीशन लेना है, यानी सेल साइड में जब ये जंप करता है ना, ये गिरा और ये जंप हुआ है ना, जैसे आज ही की ये पंद्रह मिनट की पहली कैंडल है, ये गिर गई इतनी बड़ी कैंडल और इसने एक जंप लिया, यहाँ से क्या लिया, ये जंप लिया। तो आपको बाय नहीं करना है, आपको सेल ऑन हाई वाला इस टाइप लेना है, आपको सेल ऑन हाई वाला, तो आपको यहाँ पे सेल ऑन हाई वाला पोजीशन अपनाना है। जंप नीचे गिरा, जंप लिया, सेल कर दिया, फिर यहाँ पे पॉजिटिव हुआ तो फिर आपने यहाँ पे वेट किया, यहाँ पे प्रॉफिट बुक हो जाएगी, फिर ये जंप करेगा, उस जंप के बाद जब डाउन ट्रेंड स्टार्ट होगा फिर सेल करेंगे। यानी कि हर जंप पर आपको सेल का पोजीशन अपनाना है तब तक जब तक कि NIFTY ऊपर की साइड में जो मेरा अपना व्यू है वो है दस हज़ार तीन सौ, मेरा अपना पर्सनल व्यू दस हज़ार तीन सौ। अगर आपने NIFTY में बॉटम आउट हो चुका है या ट्रैप है करके जो मैंने एक वीडियो बनाया था उसको नहीं देखा तो आप देख लीजिए। तो दस हज़ार तीन सौ और दस हज़ार छह सौ का जो लेवल मैं बोल रहा हूँ, क्या रीजन से बोल रहा हूँ वो आपको पता चल जाएगा। तो मेरा अपना पर्सनल व्यू दस हज़ार तीन सौ और दस हज़ार छह सौ के ऊपर पॉजिटिव होगा। लेकिन इंट्राडे की बात करूँ तो इंट्राडे में मैं इक्यानवे सौ के ऊपर अगर ये क्लोज करता है इक्यानवे सौ के ऊपर, तो मैं थोड़ा इंट्राडे के लिए पॉजिटिव हो सकता हूँ। लेकिन मैं इसको सेल ऑन हाई वाला पोजिशन कंडीशन अपनाऊंगा। तो जैसे ही ये हाई बनाता है आप सेल की पोजीशन लीजिए, फिर हाई बनाता है फिर सेल का पोजीशन लीजिए और प्रॉफिट बुक होकर बाहर आ जाइए। यानी इस मार्केट में ना अभी सेल ऑन हाई वाला कंडीशन ही स्ट्रेटेजी आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा। और यकीन रखिए दोनों तरफ के माइंडसेट आपको लेके चलना होगा, अदरवाइज वन साइड का माइंडसेट रखेंगे तो पैसा नहीं बन पाएगा। बड़ा पैसा बनाना है तो आपको शॉर्ट करना भी आना होगा, अगर आप नहीं आ पाते हैं शॉर्ट करने के लिए तो थोड़ा मार्केट से दूर रहे। ये तो हुआ एक तरह का, मतलब ये NIFTY का सिचुएशन हुआ। देखिए आपको कल भी ये हो सकता है, कल के कंडीशन के हिसाब से, तो कल यहाँ से एक जंप लेगा, यहाँ से एक जंप लेगा और हो सकता है ये इक्यानवे सौ के पास आ जाए या बिरानवे सौ के पास आ जाए। तो आपको वेट करना है, जब नया ट्रेंड स्टार्ट करेगा, जैसे यहाँ पे देखिए नया ट्रेंड स्टार्ट किया तो नीचे आ गया, उसी तरह यहाँ हाई लिया, नया ट्रेंड स्टार्ट किया नीचे आ गया। तो आपको हमेशा सेल ऑन हाई वाला कंडीशन अपनाना होगा और उसके बाद प्रॉफिट लेके बाहर आना होगा NIFTY में। ये एक इंट्राडे के चार्ट के थ्रू मैंने समझाने का कोशिश किया। तो अगर ये कल आठ हज़ार नौ सौ के नीचे निकलता है तो आठ हज़ार छह सौ तक का रैली आपको तीन सौ पॉइंट का रैली सेल साइड में दिखा सकता है ओवरऑल। अब इसी कंडीशन में अगर हम लोग BANKNIFTY की भी बात कर लें दोस्तों कि BANKNIFTY पे क्या पोजीशन चल रहा है, तो देखिए सबसे पहले तो BANKNIFTY में भी आप वही देखिए कि क्या हो रहा है। BANKNIFTY इसका भी जो लो पॉइंट है बाईस हज़ार का और क्लोज है बाईस हज़ार एक सौ पचपन, यानी कि डेढ़ सौ पॉइंट का डिफरेंस है। तो कल मैं इसे भी नीचे साइड ही देख रहा हूँ। अब रात में फिर अभी मार्केट में टेक्निकल वर्क कर नहीं रहा है, जैसा कि आपको पता है, सिर्फ न्यूज़ वर्क करता है। तो अगर न्यूज़ पर आपको खेलना आ रहा है, न्यूज़ को प्ले करना आ रहा है नहीं, तो पाँच पाँच सौ पॉइंट का जो गैप अप गैप डाउन हो रहा है तो उससे वॉलेटिलिटी से बचते हुए ट्रेड करिए या फिर ट्रेड को अवॉइड कीजिए। Trading माइंडसेट के लोग हैं तो आपको अच्छे stocks, quality stock buy on dip वाला पोजीशन अपनाना होगा। जो क्वालिटी स्टॉक्स होते हैं उसको नीचे लेवल पे आपको बाय करके इन्वेस्टमेंट के पर्पज से लेके चल सकते हैं फिलहाल। अब देखिए NIFTY अगर कल बाईस हज़ार के लेवल को नीचे की साइड में तोड़ देता है, क्योंकि मात्र डेढ़ सौ पॉइंट का कवर किया तो ज़्यादा पॉजिटिव मैं नहीं मान रहा हूँ। कल अगर ये बाईस हज़ार का लेवल निकालता है अगर नीचे की साइड में, तो अपना इस ये जो प्रीवियस लो लगाया है वो इक्कीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास का लो है, तो उस लो को ये टेस्ट करने की वापस से कोशिश कर सकता है। किस लो को? वापस से इक्कीस हज़ार तीन सौ पचास के लो को, यानी कि यहाँ से भी जो रैली दिखाएगा आपको वो आपको छह सौ पॉइंट का रैली दिखाएगा। NIFTY तीन सौ पॉइंट और BANKNIFTY छह सौ पॉइंट निगेटिव, one is to two हो रहा है, वहाँ थ्री थ्री हंड्रेड या सिक्स हंड्रेड। तो आपको ये छह सौ पॉइंट की ये रैली देखने को मिल सकती है। अगर इंट्राडे में पॉजिटिव की बात करूं कि अगर बाय करने की कंडीशन में होगा तो बाय में तो फिलहाल दोस्तों बहुत ही तकलीफ है, तेईस हज़ार के ऊपर निकलता है तो मैं बाय का सोच सकता हूं कि कुछ पॉइंट बाय में मिलेंगे। लेकिन आपको याद रखिए सेल ऑन डीप वाला पोजीशन अपनाना होगा। सेल ऑन डीप मतलब अगर ये यहाँ से, सॉरी सेल ऑन डीप नहीं, सेल ऑन हाई, सॉरी मैं गलत बोल, सेल ऑन हाई, ठीक है, सेल ऑन हाई वाला जब ये यहाँ से जंप मारे ऊपर की साइड में सेल ऑन हाई, तो आपको यहाँ से सेल का पोजीशन लेना होगा इस जगह पे, और ये फिर वापस से नीचे की साइड में ऐसे आ सकता है। आपको मैं इंट्राडे के चार्ट दिखा के समझाने की कोशिश करता हूँ।
कि सेल ऑन हाई। देखिए यहाँ पे भी सेम आज वही कंडीशन में पहले ये नीचे आया और फिर वहाँ से एक हाई लगाने की ये कोशिश करता है। अब वो हाई जो होता है ना वो इस कैंडल का हाई के ऊपर होगा। देखिए इस कैंडल के हाई के ऊपर गया ना, और वहां पर से फिर सेलिंग जब वो जनरेट करेगा तो आपको सेल का पोजीशन बनाना है। इसीलिए मैं कह रहा था सेल ऑन हाई वाला पोजीशन ही अभी आपके लिए स्ट्रेटेजी सही रहेगा। आप उसको लेने की कोशिश करिए और जितना जल्दी प्रॉफिट बुक करके बाहर आने की अगर आपको कारीगरी आती है तो आप करके बाहर आइए, प्रॉफिट बना कर जाइए। तो कल निप, BANKNIFTY में क्या होगा कि अगर ये बाईस हज़ार के लेवल को तोड़ता है तो वहाँ से छह सौ पॉइंट की रैली आपको दिखाएगी दिखाएगा, जो कि वो प्रीवियस ग्रीन वाला जो दो दिन पहले वाला है उसके लो को टेस्ट करेगा, इक्कीस हज़ार तीन सौ तीन सौ पचास के आसपास आने की कोशिश कर सकता है। अब याद रखिए डाउ पे भी आपको नज़र रखना है, डाउ जोन्स पे भी आपको नज़र रखना है। डाउ जो अभी करेंट अगर बात करें तो देखिए अब पॉजिटिव हो गया, उस वक्त निगेटिव चल रहा था, अभी डाउ जोन्स पॉजिटिव हो गया, दो सौ पॉइंट पॉजिटिव हो गया। तो ये इसमें भी अभी मैं आपको एक पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लेके दिखाता हूँ। सेल ऑन हाई वाला कंडीशन, देखिए ये हाई चला गया ना, अभी मैं वेट करूंगा, ठीक है। सेल ऑन हाई मान लेते हैं, एक फर्जी ट्रेड मान लेता हूँ कि एक फर्जी ट्रेड हम लोग कर रहे हैं, मतलब ऐसे समझने के लिए कि यहाँ से ये गिर नीचे आया और यहाँ से अब ये अप साइड में जा रहा है, ठीक है। अब ये अप साइड में चला गया, ये चला गया, कहाँ गया यार, यहाँ जा, यहाँ ये अप साइड में जा रहा है। अब हम वेट करेंगे इसको नीचे आने की कंडीशन में, हम इसको क्या करेंगे, वेट करेंगे, कुछ सिग्नल मिलेगा कि नीचे आएगा तो सेल ऑन हाई वाला कंडीशन हम लोग अप्लाई करेंगे। अभी हम लोग दो तीन मिनट वेट करते हैं और देखते हैं क्या सेल ऑन हाई वाला कंडीशन बनता है या नहीं बनता है। वही चीज़ आपको NIFTY और BANKNIFTY में भी करना होगा। तो अभी लाइव है, आ, सेल कर दिया, सब कुछ कर दिया। अब हमने यहाँ पे सेल कर दिया। अब देखिए सेल ऑन हाई वाला कंडीशन में हमने सेल कर दिया, तो इस ये हमारा स्टॉप लॉस होगा, ये हमारा स्टॉप लॉस होगा। कितना का स्टॉप लॉस होगा, बीस हज़ार आठ सौ चौवालीस का। तो देखिए यहाँ हमने क्या किया, हाँ बीस हज़ार आठ सौ चौवालीस नीचे आ रहा है। अभी देखिए सेल ऑन हाई वाला कंडीशन आपको समझ में आ जाएगा। राइट क्लिक करेंगे, प्रोटेक्ट पोजीशन, बीस हज़ार आठ सौ चौवालीस पर मैं स्टॉप लॉस लगा लूंगा, बीस हज़ार आठ सौ चौवालीस ये हमारा स्टॉप लॉस होगा। ये हमने कर लिया मॉडिफाई, तो हमारा स्टॉप लॉस लग गया हाई पॉइंट। अब देखिए हम बैठेंगे, अब बैठेंगे और देखिए प्रॉफिट आपके यहाँ आना शुरू हो गया। तो ये लाइव करके मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे सेल ऑन हाई पर आपको रणनीति बनाना है। और ये डॉलर में चल रहा है, ये छब्बीस डॉलर का प्रॉफिट हो रहा है, है ना, ये छब्बीस डॉलर का प्रॉफिट हो रहा है, चालीस डॉलर हो गए, सैंतीस डॉलर हो गए। आप देख रहे हैं ना, इसको आप डॉलर में कन्वर्ट करिए, डाउ जोन्स ने डॉलर में चल रहा है, तो ये अड़तीस डॉलर का प्रॉफिट हो गया मुझे, एक लॉट मैंने सेल कर दिया डाउ जोन्स को। चाहे तो आप और इसमें इसमें ऐड कर सकते हैं, देखिए दो हो गया, चाहो तो तीन भी कर सकता हूँ, देखिए तीन लॉट हो गया। तो आप इस तरह से सेल ऑन हाई वाला कंडीशन लेके चल सकते हैं दोस्तों। अभी देखिए ये प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाएगा, अभी आप देखेंगे दो मिनट बाद तो आपको पता चल जाएगा। देखिए अभी मैं अभी रिकॉर्डिंग पॉज करता हूँ, जब ये ग्रीन में आएगा या जो भी होगा स्टॉप लॉस कटेगा तो स्टॉप लॉस दिखा दूंगा, प्रॉफिट होगा तो प्रॉफिट दिखा दूंगा। ये दो चीज में से आपको एक चीज दिखा देता हूँ, मैं अभी रिकॉर्डिंग पॉज करता हूँ।
तो देखिए दो देखिए दोस्तों बारह सौ छत्तीस डॉलर का प्रॉफिट हो रहा है मुझे। मैंने उनहत्तर लॉट सेल कर दिया है यू एस थर्टी को, डाउ जोन्स को। एक डेमो ट्रेड करके आपको दिखा रहा हूँ कि सेल ऑन डिप वाला पोजीशन अपनाना है और इस तरह से आपको प्रॉफिट लेके निकलना है। अभी देखिए ये और नीचे आएगा तो और भी अच्छा खासा पॉजिटिव मूवमेंट हमको मुझे यहाँ से मिल सकता है। तो इस तरह से करके आप पोजीशन बना सकते हैं सेल ऑन डिप वाला। देखिए प्रॉफिट हो रहा है, कोई टेंशन नहीं है और डरना घबराना बिल्कुल भी नहीं। सेल ऑन डिप अभी ज़्यादा बेस्ट स्ट्रेटेजी है, सेल ऑन हाई वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा आपके लिए। तो देखिए पाँच हज़ार डॉलर का मुझे यहाँ पे प्रॉफिट हो गया, छः हज़ार डॉलर का प्रॉफिट हुआ। तो आराम से ये सेल ऑन हाई वाला जो मैंने बताया ना अभी, वो स्ट्रेटेजी आपके लिए ज़्यादा बेस्ट है गिरावट वाले मार्केट में। अब चाहूँ तो मैं यहाँ से प्रॉफिट बुक करके निकल सकता हूँ। और इसको देखिए सात हज़ार का प्रॉफिट हो गया, सात हज़ार डॉलर हो गए। अगर सात हज़ार डॉलर की बात कर रहा हूँ, आठ हज़ार हो गया ना, अब सात हज़ार हो गए। तो यहाँ से अब मैं पहले इसको कट करूँगा, सारे पोजीशन कट हो गया। तो यहाँ पे जो है हमारा ये प्रॉफिट आ गया, देखिए कितना हो गया ना, बढ़ गया, छः हज़ार सात सौ पचास डॉलर हमने कमाया। और अगर इसको हम लोग करेंसी ट्रेड कर दे, छः हज़ार सात सौ पचास इंटू अगर हम लोग डॉलर का भाव लेके चलते हैं तो देखिए चार लाख निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये हमने यहाँ से कमा लिए। तो ये पेपर Trading, लेकिन आपको दिखा कि सेल ऑन हाई पर आप कैसे ट्रेड कर सकते हैं इस कंडीशन में। तो ये छोटा सा एक वीडियो था Live Trade के साथ जो मैंने आपको शेयर किया है। दोस्तों अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें और अपना कमेंट सेक्शन, लाइक का बटन, ये सारे ओपन है तो आप बता सकते हैं मुझे। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।